Welcome back, Old Book Acad.
देखिए, in this video we are discussing about homophones, homograph, homonyms. That word are very very important point of view CTET exam. So first of all we taking uh, this word homophones. तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि होमोफोन्स कौन से वर्ड होते हैं। अगर होमोफोन्स की बात करें तो हम सिंपल वे में कह सकते हैं कि होमो का मीन्स हो गया सेम, ठीक है, बात के लिए होमो का मीन्स क्या हो गया सेम, और फोन से मतलब हो गया ये आपका किससे रिलेटेड है, साउंड, साउंड, ओके, साउंड से रिलेटेड है, साउंड से रिलेटेड है, साउंड से रिलेटेड है। और मतलब कहने का ये है कि इसकी जो साउंड्स होगी वो होगी सेम। तो अगर बात करें homophone is a word that is pronounce the same as another word but has a different spelling and meaning. यहाँ पर स्पेलिंग देखिए, अब मेन चीज़ आपके पास ये निकल के आती है कि इसमें जो प्रोनाउंस्ड है आपका वो क्या होगा, उसको प्रोनाउंस जो करेगा वो तो सेम है, मतलब एक ही साउंड निकलेगी, बट उसका जो मीनिंग है, मीनिंग है आपका डिफरेंट क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, डिफरेंट क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। एक तो है स्पेलिंग, स्पेलिंग है, और आपका दूसरा क्या है मीनिंग, मीनिंग। तो दो चीज़ें हमें समझ में आ गई कि एक तो डिफरेंट क्या क्या चीज़ होगी हमारे पास, एक तो स्पेलिंग और आपका एक मीनिंग। तो क्लियर अगर बात कहें तो homophone, homophone that word they have same pronounced but different spelling and meaning. मतलब स्पेलिंग जो है वो आपकी क्या होगी, स्पेलिंग अलग होगी और आपका स्पेलिंग अलग होगी और आपका क्या हो, अलग होगा, इसमें मीनिंग भी अलग होगा। अगर एग्जाम्पल की बात देख लेते हैं, अब एग्जाम्पल क्या क्या है, जैसे अगर मैं बात करूं टू एंड टू टू, देखिए इसे भी टू बोल रहे हैं, इसे भी टू बोल रहे हैं, इसे भी टू बोल रहे हैं, लेकिन इसका मीन्स अपनी जगह अलग है, इसका मीन्स अपनी जगह अलग है, इसका मीन्स अपनी जगह अलग है, एंड स्पेलिंग इसकी अलग है, इसकी अलग है और इसकी अलग है। तो मतलब हमारी बातें जो हमने अभी करी कि होमोफोन्स में क्या क्या चीज़ें जो कंडीशन है वो इस पर फॉलो हो रही हैं, तो that word are homophones. Next यहाँ देखिए आप, जैसे अगर मैं लिखता हूँ देयर, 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 ठीक है, एक देयर ये होता है और एक देयर ये होता है, एक देयर ये है, बट देखिए प्रोनाउंस तो हम सेम ही कर रहे हैं लेकिन स्पेलिंग और मीनिंग अलग अलग हो गया। अब बात करें बीक, एक बीक ये होता है और एक बीक ये होता है, तो both word have different spelling and meaning but same pronounced, that is called homophones. Understood, that is clear. अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट वर्ड आगे जो है वो समझ लेते हैं आपका कौन सा है, Homograph. Homograph, अब Homograph देखिए, होमो का मीन्स आप फिर से समझेंगे सेम, ठीक है, लेकिन ग्राफ का मतलब क्या है, ग्राफ का मतलब है वो राइटिंग, ठीक है, राइटिंग में जो आपके क्या होंगे वो राइटिंग में सेम होने चाहिए, दैट इज कॉल्ड Homograph. अगर इसकी बात करें तो a homograph is a word that share the same writing, same writing, ठीक है, सेम राइटिंग या written from as another word but has a different meaning. इसका मीनिंग डिफरेंट है। यहाँ पर देखिए मैं अलग कलर से लिख देता हूँ। इसमें सबसे पहले क्या है, सेम, सेम होगा written form, same written form and different क्या क्या है, डिफरेंट क्या क्या है, डिफरेंट आपके पास है, डिफरेंट आपके पास है मीनिंग ओनली, मीनिंग। अब बात समझ में आ गई, सेम तो आपका रिटर्न फॉर्म होगी और डिफरेंट आपका मीनिंग होगा। अब एग्जाम्पल से ज़्यादा बेहतर हमें और समझ में आ जाएगा। तो अगर मैं बात करूं लेड और lead, spelling are same but different meaning is here, that mean is called homograph word. And after हम देखते हैं कि live and live, live and live मतलब कि ये लाइव है और ये वाला भी लाइव है, ये लाइव है और ये लिव है, सॉरी, ठीक है। तो आपका क्या है, सेम रिटर्न फॉर्म तो सेम है लेकिन मीनिंग डिफरेंट डिफरेंट है। तो मतलब आपको समझ में आया कि Homograph वर्ड वो होते हैं जिनके ग्राफ से मतलब है रिटर्न फॉर्म जो राइटिंग में है वो सेम होने चाहिए और उनकी स्पेलिंग भी सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो मतलब ये चीज़ हो गई। अब नेक्स्ट लास्ट है इस में सेशन में हम जो लास्ट वर्ड यूज़ कर बात करने वाले हैं वो है आपका Homonyms.
Homonyms. Homonyms क्या है? Homonyms is word that is spelled and pronounce like another word but that has a different meaning. ठीक है, डिफरेंट मीनिंग। आप जैसे अगर एग्जाम्पल से बात कर लें हम सीधे सीधे, तो हमारे पास एक सॉन्ग याद आ रहा है, सूट सूट कर दा, दैट मीन सूट और सूट, एक सूट और सूट, एक सूट की बात हो रही है जो उनने पा रखा है, बट सेकंड या अनदर सूट की बात जो हो रही है जो उस पर सूट कर रहा है। तो उस सॉन्ग में जो रंधावा जी कह रहे हैं सूट सूट कर दा, दैट मीन इज here कि वो जो सूट की बात कर रहे हैं, जो कुड़ी ने पा रखा है वही सूट क्या है, उनमें अच्छा लग रहा है। तो मतलब Homonyms वर्ड इस प्रकार के होते हैं, साउंड स्पेलिंग जो होती है वो सेम होती है। ठीक है, sound, sound and spelling, spelling दोनों चीज़ें क्या हैं, से सेम है। क्लियर, सेम है। मीनिंग क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। आफ्टर ऑल अगर बात करें कि मीनिंग की, मीनिंग क्या है आपका, डिफरेंट है। क्लियर है। तो देखिए ये कुछ थे ऐसे वर्ड हमारे सामने जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपको एक नंबर पक्का हो जाता है। हाँ, मैंने इस पे वीडियो ऑलरेडी भी बना रखी है, मैं आपको इसका लिंक इस वीडियो के आई बटन पे दे दूंगा, आप उसे जरूर वॉच कर लें। डिटेल में समझने के लिए उसको आप वॉच कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे से डिटेल में बताया गया है प्रीवियस वीडियो में। ओके, इन दिस वीडियो आप ऑलरेडी अच्छे से समझ चुके हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching.
Thank you for watching my channel and please like, subscribe and share.